सो, अभी हम Udaygiri की केव से निकले हैं और we are heading towards Khamb Baba और Heliodorus का पिलर है यहाँ पर, जो कि 2000 साल से भी के तकरीबन उसके है। तो उधर पहुँचते हैं, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। चलिए चलिए। तो अब हम लोग पहुँच गए हैं Heliodorus pillar पे, या जिसे लोकल लोग Khamb Baba भी बोलते हैं। इस पिलर को सबसे पहले ऑब्जर्व किया था सर अलेक्जेंडर कनिंघम में ने 1877 में। वैसे इनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी बोला जाता है। वैसे जैसे आप जानते हैं कि अलेक्जेंडर ने इंडिया पे आक्रमण किया था 326 बीसी में, और उसके बाद कई सदियों तक यहाँ पर ग्रीक लोग यहाँ पर सेटल रहे। Taxila और अफ़गानिस्तान, जो प्रेजेंट अफ़गानिस्तान है और पाकिस्तान के हिस्सों में ये लोग सेटल हो गए थे। उस वक्त Taxila के एक इंडो ग्रीक राजा थे जिनका नाम था एंटियोकस, और उनके जो राजदूत थे वो थे Heliodorus. तो वो यहाँ पर आए थे। इन ग्रीक लोगों ने जो Vidisha है, जो अभी Madhya Pradesh में है और जहाँ पर Sanchi Stupa भी उसके पास है, तो उन्होंने Vidisha नगरी के बारे में काफ़ी सुना था, उसकी प्रॉस्पेरिटी, उसकी वेल्थ, उसके बिजनेस के बारे में। तो उन लोगों ने तब Heliodorus यहाँ पर आए थे Vidisha में। उस वक्त Shunga Dynasty यहाँ पर रूल करा करती थी। तो जब Heliodorus यहाँ पर आए तो उस वक्त शुंग राजा Bhagabhadra का रूल था यहाँ पर। Heliodorus जब यहाँ पर आए तो Hindu Dharma से, भागवत से वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हुए और उन्होंने वैष्णव धर्म को अपना लिया और वो विष्णु के, विष्णु जी के भक्त बन गए थे। तो ये पिलर जिसे हम आज Heliodorus pillar के नाम से जानते हैं, बेसिकली ये एक विष्णु स्तंभ है। तो उन्होंने ये यहाँ पर बनाया था। कहते हैं यहाँ पर बहुत बड़ा भव्य विष्णु मंदिर भी था जिसमें चार पिलर थे, तो उसमें से एक स्तंभ ये है। बाकी सब जो यहाँ पर मूर्तियाँ थी, मंदिर थे, अब वो 2000 साल पहले से यहाँ पर वो काफ़ी टूट चुका है, काफ़ी आक्रमण हुए, तो खाली ये पिलर यहाँ पर रहता है। इस पिलर के ऊपर कहते हैं पहले गरुड़ की मूर्ति थी और इसके सरकमफ्रेंस पे, इसके सर्कल पे चारों तरफ ब्रह्मी स्क्रिप्ट में Heliodorus के बारे में और इस विष्णु स्तंभ के बारे में लिखा हुआ है। उस वक्त के ये एविडेंसेस से ये प्रूव होता है कि जो Heliodorus थे ये पहले westerner थे जो कि आए थे यहाँ पर और उन्होंने वैष्णव धर्म को अपनाया था।
Heliodorus pillar अभी तकरीबन 2200 साल पुराना है और धीरे धीरे लोकल लोगों ने इसको Khamb Baba करके इसकी पूजा करने लग गए। ज़्यादातर ये जो लोग हैं मछुआरे हैं, मछुआरे जाति के लोग हैं जो यहाँ पर पूजा करते हैं। कभी कोई मेला वेला भी लगता है यहाँ?
मेला नहीं सर वो एक छठ पूजा होती है बड़ी छठ कहते हैं उसको।
हाँ हाँ हाँ।
तो वो छठ पूजा होती है इधर पे थौर वगैरह लगती है जैसे किसी लेडीज़ को ऊपरी चक्कर रहता है उसको भूत प्रेत मतलब ये दो सौ साल पुराना इमली का पेड़ हैगा इसमें मतलब कई साल ही कीले लगी हुई हैं मैं अभी आपको बता दूँ।
हाँ। ठीक है, देख रहे हैं मैं पेड़ आपको फिर से दिखाता हूँ। ये एक इमली का पेड़ है जहाँ पर मान्यता है लोग जैसे भूत प्रेत वगैरह जो ईविल स्पिरिट्स होती हैं उसके लिए लोग आते हैं, औरतें आती हैं, पूजा करती हैं। कुछ ये कील वगैरह भी लगे हुए हैं तो कील वगैरह पे नींबू वगैरह को लगाते हैं तो कहते हैं इससे जो भूत प्रेत हैं, ईविल स्पिरिट है, वो हट जाती है यहाँ पर।
मतलब अंदर बुला लेते हैं तो वो उस हिसाब से ये हाँ ये दो सौ साल से ही पुराना इमली का पेड़ है।
ये क्या करते हैं यहाँ पर फिर से एक बार बताओ, ये लोग क्या करते हैं इस Khamb Baba के यहाँ पर?
यहाँ पे भी किसी लेडीज़ को ऊपरी चक्कर रहता है उसका हाँ उसका उतारा करते हैं भूत प्रेत का।
अगर ऊपरी चक्कर जो लगता है, अच्छा भूत प्रेत का, भूत प्रेत का, तो ये किस किस की मूर्तियाँ हैं ये बताओ। ये
ये ये अपनी ये शिवलिंग है शिवा की वो ये सती पिलर है ये चाँद हाँ ये चाँद है ये सूरज है ये हस्बैंड वाइफ है दोनों।
ये तो शिवलिंग है सती का, हाँ। हम्म। अच्छा।
हस्बैंड मतलब वाइफ को कमिंग कर रहा है बुला रहा है हाथ पकड़ कर।
हम्म। अच्छा, सती करो।
हाँ।
अच्छा, और ये?
ये भी ये शिवलिंग के ही सर इधर के अवशेष है सारे ये खुदाई में मिले थे।
अच्छा, ये क्या? अच्छा, तो ये वो पेड़ है, इमली का पेड़ है जो आप देख सकते हैं एकदम ये खंबे के पास है। तो जिन लोगों को ये जो मान्यता है कि भूत प्रेत आ जाते हैं तो वहाँ एज ए पूजा में ये कील वगैरह ये लगाते हैं, कील के साथ नींबू को कर देते हैं ताकि जो ईविल स्पिरिट है कह सकते हैं वो दूर हो जाए।
ये दो सौ से एक ये ये वो भी है। ये भी इस गेट बाउंड्री के बाहर था।
तो ये जो स्टोरी थी Heliodorus की थी, ये पहला वेस्टर्नर था जिसने वैष्णव धर्म को अपनाया था। आपको मेरी स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स करिए। Thank you.